Hemant Soren पर ED के कसते शिकंजे की वजह से JMM में खलबली मची हुई है। ED की पूछताछ से बचने के बहाने बना रहे Hemant Soren जैसे ही Delhi पहुंचे, ED उनके आवास पर पहुंच गए, लेकिन Hemant Soren वहां नहीं मिले। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक जांच एजेंसी ED अब Delhi में झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren को तलाश रही है। सूत्रों से जानकारी मिली कि उनके मुताबिक Hemant Soren पिछले दो दिन से Delhi में ही हैं। शनिवार को रात Hemant Soren झारखंड से Delhi आए। Delhi के शांति निकेतन इलाके में Hemant Soren का निजी आवास है। Hemant Soren शनिवार को विशेष विमान से रात के समय Delhi पहुंचे। Hemant Soren से पूछताछ के लिए ED की टीम ने तैयारी की है। जानकारी के मुताबिक Hemant Soren के नहीं मिलने के बाद शांति निकेतन स्थित उनके आवास के उनके ड्राइवर रविंद्र को लेकर ED की टीम निकली। बता दें कि ED की टीम अब तक Hemant Soren को दस बार जमीन घोटाला मामले में सामान भेज चुकी है। सोरेन पूछताछ के लिए हाजिर नहीं हुए। इस बीच उनके Delhi जाने को लेकर सियासी हलचल बढ़ गई। बता दें कि Hemant Soren इस केस में गिरफ्तारी की तलवार के नीचे हैं, उन पर तलवार लटक रही है। सूत्रों की माने तो Hemant Soren Delhi में ही हैं, उन्हें ट्रेस करने की कोशिश हो रही है। मूवमेंट के बारे में ड्राइवर से पूछा जा रहा है। शांति निकेतन अपने आवास पर मोतीलाल नेहरू स्थित शिबू सोरेन के आवास और झारखंड भवन तीनों ही जगह वे कहीं नहीं हैं। Delhi में ED की टीम इस कार्रवाई से झारखंड की सियासी हलचल को बढ़ा चुकी है। मामला जमीन घोटाले से जुड़ा हुआ है। ED की जांच झारखंड में माफिया द्वारा भूमि के स्वामित्व में अवैध परिवर्तन के लिए एक बड़े गिरोह से संबंधित है। ED ने इस मामले में अब तक चौदह लोगों को गिरफ्तार किया है। इनमें दो हज़ार ग्यारह बैच की आईएएस अधिकारी छवि रंजन भी शामिल हैं। वह राज्य के समाज कल्याण विभाग के निदेशक और रांची के उपायुक्त के रूप में कार्यरत थीं। Bureau report, News of India.